तो फॉर्म्स को एक्सप्लोर करते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं और form controls को देख लेते हैं। बेसिकली बात की जाए तो यहाँ पर आप लोग टेक्सचुअल inputs को बहुत ही आसानी से स्टाइल कर सकते हो, राइट। तो हम लोग यहाँ पर ये काफी आसानी से करेंगे, देखेंगे कि क्या-क्या हम लोग डिफरेंट चीजें कर सकते हैं। तो बेसिकली अगर आप लोग जानते होंगे तो एच टी एम एल में कुछ एलिमेंट्स आते हैं जैसे इनपुट, लेबल, text area वगैरह, जो हम लोग यहाँ पर बड़े आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पर Bootstrap के जरिए हम लोग कुछ क्लासेस ऐड करके चीज़ों को और भी ज़्यादा सरल बना सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पर ज़रा इन चीज़ों को एक्सप्लोर कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये एक लेबल है, ठीक है, और ये इनपुट बॉक्स। अब ये इनपुट बॉक्स में मैं ईमेल आईडी दे सकता हूँ, राइट, क्योंकि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि this input is of type email, right, और बाकी यहाँ पे प्लेस होल्डर वगैरह है वो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ें होती है। और ये जो नीचे वाला है ना, ये text area है, ठीक है, ये आप लोग देख सकते हो नीचे text area हमें दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग इन चीज़ों को बड़े आसानी से कर सकते हो और आपको पूरा का पूरा कोड भी मिल रहा है, ठीक है। और हम भी ट्राई करेंगे। देखो, और एक बात है कि जब मैं इस लेबल पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, लेबल पे क्लिक कर दिया और मेरा जो वो इनपुट बॉक्स था वो एक्टिवेट हो गया, वो टाइपिंग के लिए वहां पे focus आ गया उस पर। नाउ द थिंग इज कि ये करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो आपको यहाँ पर लेबल में जो फॉर एट्रीब्यूट है उसका और ये जो आईडी है ये सेम होना चाहिए। जो इनपुट बॉक्स का आईडी है और जो लेबल का फॉर है वो सेम होना चाहिए। तो यहाँ पे आपको ऐसी चीज देखने मिल जाएंगी कि आप लोग लेबल पे क्लिक करोगे और आपका जो इनपुट बॉक्स है वो focus हो जाएगा, राइट, इट्स लाइक दैट. तो हम लोग यहाँ पर इन चीजों को इंप्लीमेंट करके देखेंगे जल्दी ही, और आप लोग यहाँ पे कुछ क्लासेस की मदद से फॉर्म्स का जो है साइज भी बढ़ा सकते हो, ठीक है। मतलब आप लोग इस टिपिकल इनपुट बॉक्स का साइज भी बढ़ा सकते हो या कम भी कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे एल जी डाल दिया और यहाँ पे एस एम डाल दिया। फॉर्म डैश कंट्रोल, ये बेसिक क्लास होता है हमारा, देखो फॉर्म डैश कंट्रोल, ठीक है। अब इसके सामने अगर आपने डैश एल जी लगा दिया तो साइज बड़ा हो जाएगा, डैश एस एम लगा दिया तो साइज जो है छोटा हो जाएगा। साथ ही साथ में आप डिसेबल्ड एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करके उस पर्टिकुलर इनपुट बॉक्स को डिसेबल्ड भी कर सकते हो, और रीड ओनली एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करके आप रीड ओनली भी बना सकते हो। यहाँ पे अगर हम लोग इस पे गौर करें और इस पे गौर करें तो आप लोग देख सकते हो कि ये एक डिसेबल्ड रीड ओनली इनपुट है, मतलब ये डिसेबल्ड भी है बट ये रीड ओनली भी है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये बस रीड ओनली है। मतलब सिंपली आप लोग ये समझ सकते हो कि इस वैल्यू को हम लोग मॉडिफाई नहीं कर सकते, this is read only, right. यहाँ पे आप लोग रीड ओनली का एक अलग वेरिएंट देख सकते हो, प्लेन टेक्स्ट, ठीक है, मतलब यहाँ पे ये ईमेल है भाई आपका, इसको आप चेंज नहीं कर सकते, इट्स लाइक दैट, ठीक है। One and the same thing, बस क्लास को इन्होंने एक और चेंज कर दिया, form dash control dash plain text ऐसा क्लास डाल दिया। तो आप लोग वहां पे डिफॉल्ट वो इनपुट बॉक्स का जो होता है टिपिकल जैसा इनपुट बॉक्स दिखता है वैसा ना दिखाते हुए आप बस एक रीड ओनली प्लेन टेक्स्ट दिखा सकते हो, right. It's also kind of amazing thing. तो आप लोगों को ये करना है तो आप लोग ये कर सकते हो। और इसके भी आपको डिफरेंट डिफरेंट लेआउट्स प्रेजेंट किए गए हैं। ये एक डिफरेंट लेआउट है यहाँ पे और ये एक डिफरेंट लेआउट आप लोग देख सकते हो, राइट। तो ये चीजें आप लोगों को अलग-अलग देखने को मिल जाती है। और ये एक काफी इंटरेस्टिंग चीज है, यहाँ पे आप लोग फाइल को अपलोड कर सकते हो, राइट। ये देखो जैसे मैंने चूज फाइल पर क्लिक किया, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि मैं यहाँ से कोई फाइल को चूज कर सकता हूँ, राइट। तो जैसे मान लो अगर मैंने ये कैट की इमेज को चूज कर लिया, यहाँ पे इमेज आ चुकी है, right. It's that simple. Multiple files को चूज करना चाहो तो ये यहाँ पर है, ठीक है। ये देखो मैं मल्टीपल फाइल्स को चूज करके अपलोड कर दे सकता हूँ। जैसे यहाँ पे मैंने तीन फाइल्स को चूज किया और डाल दिया, राइट। ये डिसेबल्ड है, ये स्मॉल है और ये लार्ज है। तो you get all the codes for these things available here, ठीक है। यहाँ पे आप लोग ये देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे ये जो है, ये डिव से लेके ये डिव तक आप लोग फाइल अपलोड का ऑप्शन रख सकते हो, ठीक है। ये एक ऑप्शन है, ये दूसरा ऑप्शन है, राइट, ये तीसरा ऑप्शन है। तो आपके पास ऐसे अलग अलग ऑप्शंस अवेलेबल है। And we also have a colour picker over here, right. ये देख सकते हो आप लोग यहाँ पे कलर पिक कर सकते हो, यहाँ से चेंज भी कर सकते हो कलर को, या आपके पास आपको यहाँ पे एक ड्रॉप भी मिल जाता है, तो आप यहाँ पे जाकर के कहीं से भी कोई कलर को पिक कर सकते हो, ठीक है। जैसे मान लो मैंने यहाँ पे आना है और ये जो है ना सिंबल Bootstrap का, इसको ये जो पीछे का कलर है ये ले लेना है, राइट। तो इसने ये अपने आप पिक कर लिया, वो ड्रॉप में जब भी हमने कलर डाल दिया उसने अपने आप पिक कर दिया, राइट। It's like that. तो आप लोग ये भी कर सकते हो। एंड नीचे आकर के आपको डेटा लिस्ट भी मिल जाएगी। डेटा लिस्ट इज लाइक आप यहाँ पे कुछ इनपुट भी कर सकते हो, बट साथ ही साथ में आपको कुछ ऑप्शंस भी मिल जाते हैं। इन ऑप्शंस में आपको ऑटो कंप्लीट का ऑप्शन भी मिल जाता है अगर आप लोग एक वैलिड ऑप्शन डालते हो तो, मतलब जो भी ऑप्शंस प्रेजेंट है उनमें से अगर एक आता है तो। जैसे यहाँ पर अगर मैं डाल दूंगा शिकागो तो यहाँ पर ये आ जाएगा, राइट। It's like that. और आपके पास ये प्रेजेंट होती है डेटा लिस्ट सारी की सारी, ठीक है। तो आप लोग इन्हें एक्सप्लोर कर सकते हो और भी ज़्यादा और यूज़ कर सकते हो अपने हिसाब से, राइट। तो हम लोग ज़रा अभी इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करके देख लेते हैं इन शॉर्ट। तो चलते हैं और अपने कोड में इसे इम्प्लीमेंट करके देखते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक फाइल बनाई है forms dot H T M L और उसके अंदर मैंने ना स्टार्टर टेम्पलेट को ला करके रख दिया है। तो ज़्यादा हमने अभी कुछ आउट ऑफ द बॉक्स किया नहीं है। तो हम लोग अभी क्या करते हैं, जस्ट एक मान लेते हैं कि हम लोग एक जॉब एप्लीकेशन का पोर्टल बना रहे हैं जहां पर हम लोग चाहते हैं कि लोग आए और हमारे यहाँ जॉब्स को अप्लाई करें, right. They should apply for jobs over here. तो हम लोग यहाँ पर सिंपली क्या कर सकते हैं, बस मैं एक हेडिंग डाल दूंगा एच थ्री वाला, ठीक है। एच थ्री वाला हेडिंग ले लेंगे हम लोग, अप्लाई फॉर, या फिर हम लोग लिखेंगे जॉब एप्लीकेशन, ठीक है। सिंपल सिंपल हम लोग रख देंगे। यहाँ पे एक पैराग्राफ डाल दूंगा और यहाँ पर लिखूंगा प्लीज अप्लाई फॉर दी, या फिर please apply for job here, okay, simple है। और यहाँ पे हम लोग वो फॉर्म को चालू कर देंगे, ठीक है। तो बेसिकली अब सवाल ये है कि सबसे पहले हम लोग क्या लेंगे। सबसे पहले ले लेंगे यूजर का नाम, ठीक है। उसके बाद में लेंगे कि यूजर रहता कहाँ है, ठीक है। तो पूरा एड्रेस यूजर इनपुट देगा। उसके बाद में यूजर इनपुट देगा फोन नंबर या फिर ईमेल एड्रेस, ठीक है। ईमेल एड्रेस ले लेंगे हम लोग, ईमेल के थ्रू कॉन्टैक्ट किया जाएगा। और उसके बाद में हम लोग ले लेंगे फोन नंबर, ठीक है। और उसके बाद में हम लोग ले लेंगे जॉब पोजीशन जो कि हम डिसाइड करने वाले हैं, जो कि एक डेटा लिस्ट होगी, राइट। पोजीशन हम लोग डिसाइड कर लेंगे और उसके बाद में हम लोग यहाँ पर देंगे रेज्यूमे अपलोड करने के लिए ऑप्शन, ठीक है, रेज्यूमे या सीवी अपलोड करने के लिए ऑप्शन देंगे और उसके बाद में एक सबमिट बटन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होगा, राइट। तो इतना हम लोग अभी बना देते हैं ताकि हम लोग समझ जाए अच्छे तरीके से कि ये जो टेक्सचुअल इनपुट होता है हम लोग कैसे कर सकते हैं। और एक चीज डाल देते हैं हम लोग डिस्क्राइब Yourself करके एक टेक्स्ट एरिया डाल देंगे, ठीक है, टेक्स्ट एरिया भी डाल देंगे हम लोग। ओके फाइन। सो अब चलते हैं जरा ये चीज बना लेते हैं, बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो सिंपली हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, फॉर्म कंट्रोल में आकर के मैं यहाँ पर ये जो है ये कॉपी कर लूंगा, ठीक है, ये मैं कॉपी कर लूंगा यहाँ से और साथ ही साथ में यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा जाकर के अपने उस स्टार्टर टेम्पलेट में। तो इस स्टार्टर टेम्पलेट में आकर के सबसे पहले मैं एक फॉर्म बना लूंगा। ओके, ये फॉर्म मैंने यहाँ पर फॉर्म एलिमेंट रख दिया और उसके अंदर मैं ये अपना पहला एलिमेंट जो है डाल दूंगा, पहला इनपुट, राइट, सिंपल है। तो यहाँ पर मैं क्या करूंगा, ये ना जरा आईडी को चेंज कर दूंगा, ठीक है, ये आईडी इसकी जो है इनपुट की ये चेंज कर देंगे हम लोग और इसको हम लोग रखेंगे, ये लेबल जो है ईमेल एड्रेस के लिए है, तो हम लोग यहाँ पर कर देंगे ईमेल, ठीक है, ये ईमेल मैं स्मॉल ई वाला रख दूंगा, ओके, और ईमेल एड्रेस कर देंगे हम लोग, चलो ठीक है, ईमेल एड्रेस कर दिया है। और हम लोग क्या करते हैं, एक और टेक्स्ट का इनपुट लेते हैं, ठीक है, टेक्स्ट का इनपुट लेंगे हम लोग यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, टाइप होगा इसका टेक्स्ट, ठीक है, और इसका जो होगा आईडी ये चेंज हो जाएगा अभी, ठीक है, क्योंकि दो एलिमेंट्स के सेम आईडी नहीं हो सकते ना, ये दोनों के सेम आईडी हो जाते। यहाँ पर मैं दूंगा एप्लीकेंट नेम, ठीक है, तो एप्लीकेंट नेम, तो यहाँ पर ये हो जाएगा हमारे पास। और यहाँ पर हम लोग प्लेस होल्डर पर ईमेल एड्रेस तो नहीं ना रख सकते, तो हम लोग यहाँ पर रख देंगे छगन, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल छगन रख देता हूं मैं यहाँ पे। तो अब चीज ऐसी है कि कुछ चेंज करना हम लोग भूल तो नहीं गए, तो कुछ नहीं भूले, ठीक है। अभी हम लोग क्या करते हैं, देखो राइट क्लिक करूंगा मैं, ओपन विद लाइव सर्वर कर दूंगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जॉब एप्लीकेशन यहाँ पे लिख के आ चुका है, please apply for job here, email address यहाँ पर है। और देखो मैं ईमेल एड्रेस पर जब भी क्लिक करता हूं तो ये जो है इनपुट बॉक्स ये focus हो जाता है। यहाँ पर कोई चेंज आ जाए लेबल में, राइट, मतलब ये फॉर और ये आईडी वाला मैच ना करे, तो देखो यहाँ पर मैं कितना भी क्लिक कर लूंगा अगर लेबल पे, तो वो जो फॉर्म इनपुट बॉक्स है वो एक्टिवेट नहीं होने वाला, राइट, मतलब उस पर focus नहीं जाएगा, उसके लिए दोनों सेम होने चाहिए, ठीक है। ये देखो अभी हो रहा है वो, ठीक है, ईमेल एड्रेस पर भी क्लिक करूंगा तो हो जाएगा, राइट, इट्स दैट सिंपल. तो हम लोग क्या क्या लेने वाले थे चीजें, हम लोग लेने वाले थे नेम जो हम लोग ले चुके हैं, ठीक है, और हम लोग लेने वाले थे ईमेल एड्रेस, वो भी हम लोग ले चुके हैं, बट उसके पहले हम लोगों को एड्रेस लेना है, तो हम लोग एड्रेस के लिए ना एक टेक्स्ट एरिया डाल देंगे। तो हम लोग यहाँ पर सिंपली इसको करते हैं कॉपी, तो यहाँ पे मैं कर दूंगा इसको पेस्ट, ठीक है, पेस्ट कर दिया। और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, लेबल लिखेंगे, ठीक है, यहाँ पे भी ईमेल एड्रेस हो रहा है, यहाँ पे भी ईमेल एड्रेस हो रहा है, ये चेंज करना भूल गया था मैं, तो यहाँ पर मैं कर दूंगा एप्लीकेंट नेम, ठीक है। एप्लीकेंट का भी ए कैपिटल कर देंगे हम लोग, ओके। अब ठीक है ज़रा, तो ये एप्लीकेंट नेम यहाँ पर आएगा, ओके। ईमेल एड्रेस यहाँ पर आएगा और ईमेल एड्रेस एक्चुअली यहाँ पर आएगा, तो हम लोग यहाँ पर डाल देते हैं, यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे एड्रेस, ठीक है। सादा वाला एड्रेस है ये, ठीक है, it's not the email address, ये सादा वाला एड्रेस है, ठीक है। यहाँ पर हम लोग लिख देंगे प्लेस होल्डर में छगन के अलावा, छगन थोड़ी किसी का एड्रेस होता है, राइट। हम लोग प्लेस होल्डर में लिख देंगे बिल्डिंग, ठीक है, या हाउस नंबर, ठीक है, और उसके बाद में लिखेंगे हम लोग ऐसे कुछ लिख देंगे, ठीक है, लोकेलिटी स्लैश एरिया, ठीक है, ऐसा लिख देंगे हम लोग। और उसके बाद में मैं नीचे आकर के ना इसको कॉपी कर दूंगा पहले, और नीचे आकर के मैं कर दूंगा पेस्ट इसको एक और बार, और यहाँ पे मैं कर दूंगा पिन कोड, ठीक है, यहाँ पे हम लोग कर देंगे पिन कोड, ठीक है, यहाँ पे पिन कोड हमें नजर आ जाएगा, ओके। और यहाँ पे प्लेस होल्डर में मैं लिख दूंगा one two three four five six, ठीक है, कोई भी नंबर, ओके। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो पिन कोड आ चुका है, ठीक है। और ये टेक्स्ट नहीं होगा, this would be a number type input, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये नंबर मैं दे सकता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग इसी के साथ में आगे बढ़ते हैं, ठीक है। हम लोग ये पिन कोड भी दे चुके हैं, ये एक्स्ट्रा था एक्चुअली, पिन कोड आ गया अभी यहाँ पे, ठीक है। ईमेल एड्रेस भी हो चुका है, और हम लोग यहाँ पर दे देते हैं फ़ोन नंबर भी, तो यहाँ पे हम लोग फ़ोन नंबर टाइप का इनपुट ले लेंगे। तो यहाँ पे लिंक फॉर मैं यहाँ पर कर दूंगा फ़ोन नंबर, ठीक है, कॉन्टैक्ट नंबर कर देंगे, ठीक है, कॉन्टैक्ट नंबर, ओके। और यहाँ पे ईमेल एड्रेस के जगह हम लोग क्या लिखेंगे, फ़ोन नंबर, ठीक है, या फिर मोबाइल नंबर लिखेंगे, ठीक है, मोबाइल नंबर। और आ, हम लोग यहाँ पर प्लेस होल्डर की जगह हम लोग लिख देंगे nine eight seven six, राइट। अभी आ चुका है यहाँ पर। अभी नंबर का टाइप ईमेल का तो नहीं हो सकता, तो मैं सिंपल टेक्स्ट रख दूंगा, ठीक है। तो एज अ टेक्स्ट हम लोग रिसीव करेंगे हमारे नंबर को, ठीक है, हो सकता है। तो यहाँ पे ये क्या गड़बड़ हो गई, ठीक है, कोई गड़बड़ नहीं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, देखो पोजीशंस, हम लोग पोजीशंस डिसाइड कर लेंगे, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, डेटा लिस्ट वाले उस एलिमेंट को लेकर के आ जाऊंगा यहाँ पर। तो डेटा लिस्ट को ढूंढने के लिए हमको सिंपली यहाँ पर नीचे आना पड़ेगा, थोड़ा सा नीचे आएंगे हम लोग तो डेटा लिस्ट हमको मिल जाएगा, राइट, ये यहाँ पर है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इसको कर लेंगे कॉपी और कर देते हैं अपने कोड में पेस्ट। तो यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आकर के फॉर्म खत्म होने से पहले मैं यहाँ पर कर दूंगा पेस्ट, ठीक है। यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया है। तो ये डेटा लिस्ट एग्जाम्पल के जगह मैं लिख दूंगा यहाँ पर जॉब पोजीशन, ठीक है। और यहाँ पर मैं लिखूंगा please select the job position, ठीक है। यहाँ पर हम लोग कर देंगे प्लीज स्पेसिफाई जॉब पोजीशन, ठीक है। और यहाँ पे जैसे ही आपने क्लिक किया यहाँ पे आ जाएगी जॉब पोजीशंस। तो हम लोग अभी सीधा जाते हैं और यहाँ पर चेंज कर देते हैं पोजीशंस को। यहाँ पर हम लोग लिखेंगे मैनेजर, ठीक है, मैनेजर, और यहाँ पर नीचे आकर के मैं कुछ और लिख दूंगा जैसे सॉफ्टवेयर टेस्टर, ठीक है, और उसके नीचे आकर के मैं लिख दूंगा सॉफ्टवेयर डेवलपर, और उसके नीचे आकर के मैं लिख दूंगा डेटा साइंटिस्ट, ठीक है, साइंटिस्ट स्पेलिंग गलत हो गया, ओके फाइन। और हम लोग लास्ट में लिख देंगे cloud engineer, okay cloud engineer, ठीक है। तो ये मैं लिख चुका हूं अभी। तो मान लो अगर मैं अप्लाई करना चाहता हूं डेटा साइंटिस्ट की पोजीशन के लिए, तो मैं यहाँ पर सीधा लिख दूंगा डेटा, ठीक है, और मुझे डेटा साइंटिस्ट जो है ऑटो कंप्लीट होकर के मिल जाएगा, राइट, मतलब मुझे नीचे लिस्ट में वो दिख ही जाएगा, राइट। अब जॉब पोजीशंस को ऐड करने के बाद में हम ऐड करेंगे डिस्क्राइब Yourself का टेक्स्ट एरिया। तो उसके लिए मैं टेक्स्ट एरिया लेकर के आ जाता हूँ। सिंपली मुझे यहाँ पर आना पड़ेगा और यहाँ पर से ये टेक्स्ट एरिया को उठा लेना पड़ेगा। तो हम लोग इसको उठा लेते हैं और यहाँ पर आकर के कर देते हैं पेस्ट। तो ये कर दिया मैंने पेस्ट, और यहाँ पे आके देखते हैं कैसा लग रहा है, ठीक है। एग्जाम्पल टेक्स्ट एरिया अच्छा लग रहा है। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सिंपली, ठीक है, मैं एक काम करूंगा, यहाँ पर ना एम वाई थ्री डाल देता हूँ, ठीक है, एम वाई, ताकि दोनों तरफ मार्जिन आ जाए, ओके, ये अच्छा लग रहा है अभी। तो हम लोग अभी क्या करेंगे, देखो सिंपली इसको, ये जो फॉर है इसको जरा चेंज कर देंगे, मैं कर दूंगा डिस्क्रिप्शन, ठीक है, दोनों तरफ डिस्क्रिप्शन कर दिया हमने। और ना यहाँ पे हम लोग एग्जाम्पल टेक्स्ट एरिया की जगह लिख देंगे डिस्क्राइब Yourself, ठीक है, ये Yourself लिखूंगा मैं यहाँ पे, ओके। तो यहाँ पर मैंने ये लिख दिया डिस्क्राइब Yourself, और यहाँ पर ना मैं प्लेस होल्डर भी डाल दूंगा एक प्लेस होल्डर, और उसको करूंगा इक्वल टू, यहाँ पे दे दूंगा मैं एक प्लेस होल्डर, ठीक है, some description here dot dot dot, ऐसा मैंने लिख दिया। ये देखो यहाँ पर आ चुका है, राइट। तो ये चीजें आप लोग बड़े आराम से कर सकते हो। और हमें लगेगा एक रेज्यूमे अपलोड करने के लिए भी ऑप्शन लगेगा, राइट, तो वो भी हम लोग ले लेते हैं। यहाँ पे आते हैं सीधा, ठीक है, यहाँ पे आ गए हम लोग, और नीचे आकर के आप लोग देख सकते हो फाइल इनपुट के लिए कौन सा ऑप्शन है, डिफॉल्ट वाला ही ले लेंगे, ठीक है। तो हम लोग ये डिफॉल्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेंगे यहाँ से, ठीक है, ये यहाँ से यहाँ तक, और कॉपी कर लेंगे हम लोग, ठीक है, और यहाँ पे आकर के मैं पेस्ट कर दूंगा। अब यहाँ पे आने के बाद में हम लोग अभी एक और चीज़ कर लेते हैं, ये जो फॉर्म फाइल है उसको भी मैं चेंज कर दूंगा, उसको मैं लिख दूंगा अपलोड रेज्यूमे, ठीक है, अपलोड रेज्यूमे, ओके। और यहाँ पे ये जो भी डिफॉल्ट लिखा हुआ है इसके जगह हम लोग लिख देंगे प्लीज अपलोड your latest resume, ठीक है, ये हम लोगों ने लिख दिया। और यहाँ पे हम लोग फाइल वगैरह ऐसे ही छोड़ देंगे, ठीक है, बाकी सब ऐसे ही छोड़ देंगे हम लोग। और जैसे ही मान लो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, मुझे कुछ ऑप्शंस आते हैं, राइट, इट्स लाइक दैट. तो यहाँ पर ये चीज़ें आप लोग बड़े आराम से कर सकते हो। अब आखिरी चीज़ जो है वो है सबमिट बटन, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर सबमिट बटन भी ला लेते हैं। उसके लिए हमको सिंपली ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ेगा, इनपुट का टाइप हम लोग सबमिट रख देंगे और ये सबमिट बटन जो है आ जाएगा। और हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग वैल्यू लिख देंगे सबमिट एप्लीकेशन, ठीक है, इतना मैंने लिख दिया। और यहाँ पे क्या गड़बड़ हो रही है, बार बार रिफ्रेश करना पड़ रहा है इसको, रिफ्रेश कर दिया मैंने और ये हो गया है, ठीक है। ये सबमिट बटन आ रहा है यहाँ पे देखो, right, but anyways we will style it, ठीक है। क्लासेस ऐड करूंगा मैं कुछ Bootstrap की, तो मैं करूंगा एम वाई फाइव, ठीक है। बटन थोड़ा नीचे जाता हूं मैं, ये बटन थोड़ा नीचे आ जाएगा, राइट, इधर आ जाएगा। और भी क्लासेस ऐड करने हैं हम लोगों को यहाँ पर। प्राइमरी कर दूंगा मैं इसकी बैकग्राउंड को, तो बी जी डैश प्राइमरी कर देंगे हम लोग, राइट। नहीं तो इनफैक्ट हम लोग सिंपल बटन भी बना सकते हैं, बट यहाँ पर इसको ऐसा ही रहने देते हैं अभी। और ना पैडिंग भी डाल देंगे हम लोग, तो पी टू कर दूंगा मैं, ठीक है, पी डैश टू, और ये पैडिंग भी आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सबमिट बटन आ रहा है, राइट। तो आप लोग यहाँ पर ये पूरा फॉर्म जो है भर सकते हो। यहाँ पर मैंने नाम डाल दिया छगन, उसके बाद में मैंने एड्रेस डाल दिया, कुछ तो भी एड्रेस डाल देते हैं हम लोग रैंडम, ठीक है। अभी मैं रैंडम ऐसे ही टेक्स्ट डाल दे रहा हूँ। यहाँ पर मैंने नंबर डालना है one two three four five six. यहाँ पर मैंने ईमेल डालना है Gyanipandit at the rate Gyanipandit dot com, okay. यहाँ पर मैंने मोबाइल नंबर डालना है nine eight seven six five, right. Job position के लिए मैं अप्लाई कर रहा हूँ, मैं अप्लाई कर रहा हूँ डेटा साइंटिस्ट के लिए, right. Describe yourself, this is me, ठीक है, ये मैंने लिख दिया। और आप लोग यहाँ पर और भी चीज़ें कर सकते हो, ठीक है। मतलब आप लोग वैलिडेशंस को वगैरह लगा सकते हो कि जैसे सपोज किसी ने अगर सौ वर्ड से कम डिस्क्रिप्शन दिया है तो आप उसको वैलिडेट नहीं करोगे, आप यहाँ पे एरर दिखा दोगे कि भैया यहाँ पे आपको थोड़ा सा ज़्यादा वर्ड्स में डिस्क्राइब करना है खुद को, राइट। ये आप लोग कर सकते हो एडिशनल। और यहाँ पर मैं चूज फाइल करके रेज्यूमे अपना अपलोड कर दे सकता हूँ, राइट। और फाइनली सबमिट एप्लीकेशन, ये बटन दबा करके एप्लीकेशन सबमिट, तो ये चीज़ें हो सकती है बड़े आराम से, राइट। तो मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये जो हमने अभी किया ये समझ में आ गया होगा, राइट। इसकी मदद से हमने ये समझ लिया कि टेक्सचुअल inputs को हम लोग कैसे स्टाइल कर सकते हैं, राइट। तो आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अगर आपको कोई भी दिक्कत है यहाँ तक कोई भी चीज़ को समझने में, तो आप लोग वीडियो को रिवाइंड करके फिर से देखो और चीज़ों को ट्राई करो ताकि ज़्यादा क्लियर हो जाए। हम लोग इसी के साथ में आगे बढ़ते हैं और फाइल से रिलेटेड आगे के कंसेप्ट को एक्सप्लोर करते हैं।